भाग एक निमनी लिखित प्रश्णों के उत्तर सूचना के अनुसार लिखिए थम थम दिन के तम में सपने जगते मन के रेखांगित शब्द का तत्सम रूप लिखिए इसका सही उत्तर ये वाला है दूसरा प्रश्णों पिताजी अंदर खाना खाते हैं क्रिया विशेशन शब्द चुनकर लिखिए क्रिया क्या है यहाँ पर खाते हैं कहां खाते हैं अंदर खाते हैं तो अंदर इसका क्रिया विशेशन हुआ सिस्था प्रेश्ण 1959 हिंदी अक्ष्रों में लिखिए उन्नीस सो उन्सट उन्नीस सो उन्सट चोथा प्रेश्ण है वे मनुज मात्र ड्याश धन है सही कारक चिन पहचानिये का की के वे मनुज मात्र का धन है श्रम और बुजबल के आगे पृत्वी नबतल विनए से जुपते हैं वाक्य के आधार पर सही समास पहचानिये पहला है बुजबल तत्पृत समास नबतल द्विगू समास तो बुजबल याने बुजाओं का बल याने समंद तत्पृत समास ये सही है नब और तल द्विगू समास नहीं द्वंद समास होगा ये गलत है तो बुजबल तत्पृत समास सही है दूसर छटवा है मनोरंजन देने वाले साधनों में लोगी तो एक है रेखा की शब्द का संदी विच्छेद कीजिए मनहा प्लस रंजन सात्वा जिसमें कपट ना हो एक शब्द में लिखिए जिसमें कपट ना हो निश कपट इसका सही उत्तर आंटवा है अमीना का दिल कचोट रहा है रिखांकित मुहावरे का आर्थ पहचानिये बहुत खुश होना, बहुत दुखी होना, बहुत क्रोध होना दिल कचोटने का मुहावरा है बहुत दुखी होना नोवा है महारानी उत्तेजित अवस्था में मंच पर प्रवेश करती है लिंग बदल कर वाक्य फिट से लिखिए महाराजा महाराजा उत्तेजित अवस्था में मंच पर प्रवेश करते हैं दस्वा प्रश्ण है स्त्रियां ढोलक की मदद से गाती हैं वचन बदल कर वाक्य फिर से लिखिए स्त्री बदल कर वाक्य फिर से लिखिए प्रेशक पावक के नाम पत्र लिखता है वाक्य को भविशत काल में बदल कर लिखिए प्रेशक पावक के नाम पत्र लिखेगा इसका सही उतर है बारवा प्रश्ण मैं मेरे पिदाजी के साथ खेलता हूँ वाक्य को शुद रूप में लिखिए मैं अपने पिदाजी के साथ खेलता हूँ बच्चों यह है भाग एक के प्रश्णों तर धन्यवाद प्रश्ण संख्या 13-16 तक दिये गए गध्याम्ष को और पध्याम्ष पढ़कर निर्देशन के अनुसार उत्तर दीजिए तेरवा प्रश्ण निम्न लिखी तो गध्याम्ष पढ़कर नीचे दिये गए प्रश्णों के उत्तर अनुछेद में पहचान कर लिखिए लोगी तो ढोलक जांज आदी के मदद से गाते हैं एक समय था जब शास्त्रिय संगीत के सामने इनको है समझा जाता था अभी हाल तक इनकी बड़ी अपेशा की जाती थी पर इधर साधरन जनता की और जो लोगों की नजर फिरी है तो साहित और कला के छेत्र में भी परिवर्तन हुआ है अनेक लोगों ने विविद बोलियों के लोग गीत लोग साहित और लोग गीतों के संग्रहा पर कमर बांदी है और इस प्रकार के अनेक संग्राह अब तक प्रकाशित हो गए है अब प्रश्ण है लोग शब्द का परियाईवाची शब्द पहचान कर लिखिए लोग जन ये दो भी लिख सकते हैं आ है अशास्त्रिय शब्द का विलोम शब्द पहचान कर लिखिए अशास्त्रिय का विलोम होगा शास्त्रिय लोग उपसर्ग से युक्त शब्द पहचान कर लिखिए लोग याने पहला इस वर्ड है लोग गीत लोक गीत ई है इत्व प्रत्य से युक्त शब्द पहचान का लिखिए लोक गीत डोलक सांजा आदी के मज़से गाते हैं एक समय में जब बहुसासरे संगीत के सामने है तो यह हो सकता है गई है इसने प्रकाशित इत्व प्रकाशित छोटी की मात्रा औरता लोकीत डोलक सांज जांजा आदी के मज़से गाते हैं इस वाकि में क्रिया शब्द पहचान का लिखिए तो गाते हैं गाते हैं भी लिख सकते हैं या गाते भी लिख सकते हैं चोद्वा प्रश्ण है निमन लिखित पद्याम्श पढ़कर प्रश्णों के उत्तर विकलपों में से चुनका लिखिए मन में श्रद्द और प्रेम का अद्बुत दृष्य दिखाएंगे सत्य अहिमसा त्याग समर्पन की बगिया महकाएंगे जग के सारे कलेश मिटाकर धर्ती को स्वर्ग बनाएंगे विश्व बंदत्व का मूल मंत्र हम दुनिया में सरसाएंगे आ है भारती मन में श्रद्द और प्रेम को कैसे दिखाएंगे अद्बुत दिखाएंगे इसका उतर क्या है इसका उतर है डी उसी प्रकार से आ हम सत्य अहिमसा त्याग और समर्पन की क्या महकाएंगे इसका उतर है सी तो यहां सी लिखिये तीसरा प्रश्ण है ए हम जग के सारे कलेश मिटा कर धर्ती को क्या बनाएंगे हम जग के सारे कलेश मिटाकर धर्ती को स्वर्ग बनाएंगे तो इसका उतर हुआ B विश्व बंदुत्व का मूल मंत्र हम कहां सरसाएंगे विश्व बंदुत्व का मूल मंत्र हम दुनिया में सरसाएंगे इसका उतर हुआ ये उसी प्रकार से इस पद्यामश के कवी कोई है इस पद्यामश के कवी कौई है हम भारतवासे तो हम भारतवासे के कवी कोई है आर पी निशांग इसका उतर हुआ डी निमने लिखीत गद्याम्ष पड़कर नीचे दिये गए प्रश्णों की उत्तर एक वाख्य में लिखिए पेश्वा की सेना हार गई ये अच्छा ही हुआ अब पेश्वा की आँखे खुलेंगी रगुनात अपनी सेना को तयार होने की आग्या दो रोज गौालियर का किला नहीं ले सकेगा आ है किसकी सेना हार गई पेश्वा की सेना हार गई पेश्वा की सेना हार गई आप रिश्टू रगुनात अपने सेना को तैयार होने की आग्या दो यह वाक्या है किसने कहा लक्ष्मी बाई लक्ष्मी बाई ने कही ए कौन ग्वालियर का किला नहीं ले सकेगा रोज ग्वालियर का किला नहीं ले सकेगा अब किसकी आँखें खुलेंगी फेश्वा की आँखें खुलेंगी यह गद्याम्ष किस पार्ट से दिया गया है सोलवा प्रेश्ण है आँखेंगे की पड़ाई के लिए प्रतम भाशक हो या द्वितिय भाशा हिंदी का चैन करना ही लाबदायक है मुझे पूरा विश्वास है की तुम हिंदी से जुड़कर अंतराष्ट्रे सर पर अपने देश का नाम रोशन करोगे प्रेश्ण आ द्वितिय भाशा के रूप में किस विशय का चैन करने की सलाब पूछी थी द्वितिय भाशा के रूप में हिंदी भाशा का चैन करने की सलाब पूछी थी द्वितिय भाशा तो इसका उतर है बी आ